माता जी की मूर्ती जाके आप लोग भी दर्सन कर सकें और हम भी दर्सन कर लें फ controlling सबसे पहले लेगा उसके बाद और भी व्लोग आएगे लेकिन यहां का एंडिंग ब्लोग यहां का है खहलू रहा है और हमको आज के बाद आप को करनाट का ट्रोलिंग ब्लॉग सबसे पहले मिलेगा उसके बाद और भी व्लॉग आएंगे लेकिन यहां का इंडिंग ब्लॉग है आज का सो जो व्लॉग आएंगे अब करनाटक से सम्बंदित आएंगे सो चलिए मिलते हैं माता जी की मूर्ति के पास और पास ले जाके आपको दुर्गा मा का दर्सन कराएंगे और माता जी आज ही आई कल आई थी तो आज दूसरा दिन है और इसलिए हम पहुंच चुके हैं और पं सती जी की मूर्ति और गड़ेश जी की मूर्ति साथ में दूबभवान हो रहे हैं इस मूर्ति का जो आज सी नहीं हमारे यहां से 22-24 साल हो गया है जो यहां पर मूर्ति बैठती है तो अभी आपको नजदीत सतर्सन कराएंगे तो अभी जून से देख लेजिए उसके राद सिके जी और सरसदी जी की मूर्ति है तो मजदीक से देखने में कुछ ऐसा है और यह यह मूर्ति है और पिछले 22-24 सालों से यहां पर मूर्ति बैठाई जाती है तो भगवान आते हैं तो बहुत ही जबदस लगता मोहल अच्छा लगता है और जो चले जाते हैं सब पतम हो जाता है ठीक है मिलते हैं तो माता जी के दर्सन करने के बाद हम चल रहे हैं अपनी घर की तरफ और किसी से बात नहीं करा पाए इसके लिए सौरी क्योंकि थोड़ा संकोच भी लग रहा था और थोड़ा कोई था भी नहीं वहाँ पे तो हमने सोचा कि क्या बात कराया जाए माता जी के दर्सन हो गए वही सबसे बच्छी बात है अब हम चल रहे हैं घर की तरफ और घर पे चलके इस ब्लॉक का इंड करते हैं तो चलिए मिलते हैं सो गैज हम पहुंच चुके हैं घर सो आज के ब्लॉक का इंड हम यहीं पे करेंगे सो जैसा कि मैंने बोला था कि माता जी के दर्सन आपको कराऊंगा सो दुर्गा मा का और सरस्वती जी का और साथ में गडेश जी और कार्तिके जी का दर्सन आपको कराया सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना सेर करना सस्क्राइब करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद नमस्कार जैहिन